Welcome to Steno Dictation. Dictation पाँच सेकंड बाद शुरू होगा। Ready start. उत्तर प्रदेश सरकार न सिर्फ अपराध रोकने में विफल साबित हो रही है और लगातार किरकिरी झेल रही है, बल्कि इसे लेकर न उसकी कोई व्यावहारिक रणनीति नज़र आती है और न संकल्प शक्ति। अब लगता है उसका सारा ध्यान किसी तरह अपने आलोचकों का मुंह बंद करने पर केंद्रित हो गया है। इसी हड़बड़ी में वह ऐसे कदम भी उठा बैठती है जिससे उसके विरोधियों को बोलने का और मौका मिल जाता है। हाथरस बलात्कार मामले में शुरू से लेकर अब तक उत्तर प्रदेश पुलिस और प्रशासन का जैसा रवैया रहा, उससे यही जाहिर होता है कि सरकार ऐसे मामलों को गंभीरता से लेने के बजाय निहायत लापरवाही भरे ढंग से निपटने में विश्वास करती है। इस मामले में पहले तो पुलिस ने आरोपियों को पकड़ने में देर की, फिर पीड़िता के इलाज पर गंभीरता से ध्यान नहीं दिया गया। आखिरकार जब उसने दिल्ली के सफदरजंग अस्पताल में दम तोड़ दिया तो उसका शव उसके परिजनों को सौंपने के बजाय रात के अंधेरे में अंतिम संस्कार कर दिया गया। इससे स्वाभाविक ही सवाल उठे कि प्रशासन को इस तरह रात के अंधेरे में अंतिम संस्कार करने का अधिकार किसने दिया। जाहिर है, सरकार परिजनों को शव सौंपकर विपक्षी दलों को राजनीतिक हंगामे का मौका नहीं देना चाहती थी, पर ऐसा करके उसने एक तरह से अपने तानाशाही रवैये का ही प्रदर्शन किया। अब परिजनों का आरोप है कि प्रशासन उन पर मामले को रफा दफा करने का दबाव बना रहा है। अब निषेधाज्ञा लगाकर पीड़िता के पूरे गांव को एक तरह से छावनी में बदल दिया गया है। कई दलित नेताओं को उनके घरों में नज़रबंद कर दिया गया है ताकि वे इस घटना के विरोध में प्रदर्शन न कर सकें। पीड़िता के परिजनों से मिलने के लिए कांग्रेस नेता राहुल गांधी और प्रियंका वाड्रा हाथरस के लिए रवाना हुए तो उन्हें उत्तर प्रदेश की सीमा पर ही रोक दिया गया।
जब वे गाड़ी से उतरकर पैदल चलने लगे तो पुलिस ने उनसे धक्का मुक्की की और समर्थकों पर लाठी बरसाई। राज्य में कानून व्यवस्था बनाए रखना सरकार की ज़िम्मेदारी है। वह किसी भी ऐसे आंदोलन को सिर नहीं उठाने दे सकती जिससे राज्य की शांति भंग हो। मगर यह मुस्तैदी तब केवल तभी क्यों दिखाई देती है जब विपक्षी दल, सामाजिक संगठन या आम नागरिक किसी मामले में सरकार के खिलाफ उठ खड़े होते हैं। अपराध रोकने के मामले में उत्तर प्रदेश पुलिस का पराक्रम क्यों हमेशा ठंडा ही पड़ा नज़र आता है? हाथरस का मामला अकेला नहीं है। शायद ही कोई हफ़्ता बीतता हो जब उत्तर प्रदेश में बलात्कार और हत्या की घटना नहीं होती। अभी हाथरस का मामला चल ही रहा था कि उत्तर प्रदेश में बलात्कार की तीन अलग अलग घटनाएँ हो गईं। बलरामपुर में सामूहिक बलात्कार और हत्या की एक और घटना सामने आई। यह सिलसिला लंबे समय से बना हुआ है। ज़ाहिर है कि आपराधिक वृत्ति के लोगों में पुलिस का अब कोई खौफ नहीं रह गया है। जो मुस्तैदी और तत्परता उत्तर प्रदेश सरकार अपने विपक्षी दलों और आलोचकों का मुँह बंद करने में दिखा रही है, अगर वही अपराधियों पर नकेल कसने में दिखाती तो अब तक वहाँ अपराध काफ़ी कम हो चुका होता। मगर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ केवल मंचों से अपराध खत्म करने के दावे करते हैं। वास्तव में इसके लिए कोई कारगर रणनीति अब तक नहीं बना सके हैं। अगर पुलिस सचमुच अपराध रोकने और सुरक्षा व्यवस्था कड़ी करने को लेकर प्रतिबद्ध होती तो अपराधी इस तरह बेखौफ न घूम रहे होते। स्टॉप।